लोगतंत्र डेमुक्रेसी ये क्या है और इसका क्या माइना है लोगतंत्र मतलब होता है लोगों का तंत्र इसके शब्दिक अगर हम अर्थ जानना चाहें तो लोग मतलब लोग तंत्रिया ने लोगों का तंत्रिया लोगों का नेटवर्क या लोगों द्वारा चराये गया एक नेटवर्क या संस्थान या सरकार अब इसका जो अंग्रेजी में शब्द होता है उसका मतलब है डेमोक्रेसी और डेमोक्रेसी का जो उत्पती हुई है उसकी होती है डेमोक्रेशिया से ग्रीक शब्द है और उसका सीधा मतलब होता है रूल बाई पीपल तो लोगों दौरा राज करना या लोगों के चुने हुए परतिनिधियों दौरा राज करना सत्ता प्राप्त करना और policies बनाना ये चीज़ आप इस discussion में कई बार सुनने वाले हैं तो हमने पिछले बार ये discussion किया कि लोकतंत्रिक सरकार कौन सी है और गैर लोकतांत्रिक सरकार कौन सी है इसमें क्या भेध है क्योंकि हर देश की सरकार जिस समय की हमने बात की थी चाहे वो पॉलेंट की हो चाहे वो चिली की हो सब में अलग-अलग विभेध थे क्योंकि उस देश के आप वाताबरण में या ववस्था में अंतर था तो लोगतांतर को हम किसी तरीके से या डिमोक्रेसी को कैसे डिफाइन करेंगे इसकी क्या विशेशताएं है इसकी परिभाशा क्या होगी इसका एक अगर हम मीनिंग दिना चाहें तो क्या होगी कैसे हम बताएंगे कि ये सरकार जो है लोगतांतरिक है कैसे हम बताएंगे कि ये सरकार गयर लोगतांतरिक है उसके कुछ न कुछ तो पैरामिटर्स होने चाहिए कुछ न कुछ कारक होने चाहिए लेकिन अगर आज की बात करें या समगालिन दुनिया के बारे में बात करें तो लोकतंत्र सबसे लोगपुरिये शाथन पध्धती है बाकि जितने भी शाथन के तरीके है चाहे वो राजशाही हो, चाहे वो तानाशाही हो तो कौन सी चीज transmitted को या लोकतंत्रिक सरकार को बाकी विवस्थाइं जितनी भी है उनसे अलग बनाती है बहतर बनाती है और ये सवाल जरूर उठना चाहिए आपके दिमाग में कि लोकतंत्र की इतनी हम बात करते हैं क्या यही सबसे अच्छा तरीका है या इसे और भी कोई अच्छी विवस्था हो सकती है इन सब के बारे म आज हम जानकारी देंगे और इस पे जरूर आएंगे कि इनका क्या निश्कर्श निकलता है तो लोकतंत्र क्या है? एक साधारन भाशा में हम कहें जो मैंने कहा बार बार ये चीज़ आने वाली है कि सरकार का एक ऐसा रूप है लोकतंत्र जिसमें जो शासक होंगे जनता के जो शासक होंगे वो जनता खुद चुनती है यानि अगर हम जनता हैं आप और मैं जनता है और हमारे पास शासक हैं हम इनको खुद चुन रहे हैं अगर हम खुद चुन रहें, यह अपने आप नहीं आए, हम इनको चुन रहें, वोटिंग के जरीए मत देके इनको हम चुन रहें हैं, तो यह लोक्तंत्र में आगए और जो यह सरकार बनाएंगे वो लोक्तंत्रिक सरकार होगी, यह जो शासक हैं, यह हमारे आपके या कहें, इजनता द्वारा चुने जाते हैं अब जो चुनाव होगा आप ऐसे नहीं कि एक ही साहब है और आप इनको वोट कर रहे हैं अभी मैं चाइना का एक्जामबल लेने वाला हूँ एक ही साहब है उनको आपने वोट कर दिया नहीं ऐसा नहीं तीन-चार साहब होंगे जो खड़े होंगे इलेक्शन में आप इनको चूज कर सकते हैं और मैं इनको चूज कर सकता हूँ यानि मैं इनको इलेक्ट कर सकता हूँ आप इनको इलेक्ट कर सकते हैं यानि कि जो चुनाव होंगे चुनाव यानि किसी को चुनना चुनाव मतलब किसी एक को चुनना तो स्वतंत्र होंगे चुनाव यानि कि इंडिपेंडेंट होंगे और बिल्कुल प्रतिसपर्दी होंगे यानि कि ये जो तीनों है 80 चोटी का जोर लगाएंगे कि ये आपका वोट ले ले मेरा वोट ले ले एक और चीज़ कि चाहे आप किसी भी धर्म के हो चाहे मैं किसी भी जाती का हूँ चाहे मेरा कोई भी रंग हो चाहे आपके पास धन जादा हो यानि धर्म शिक्षा जाती रंग धन इनके अंतर से कोई फरक नहीं पड़ता आप अगर व्यस्क हैं जिसे हिंदुस्तान की बात करता हूँ मैं तो 18 के उपर अगर आप हैं आप 18 साल अटेन कर चुके हैं तो आप के पास एक मत देने का अधिकार है यानि कि एक मत का आपका वोट देने का अधिकार है आप चुन सकते हैं अपने शासक अधिकार हैं मेरे आपके अधिकार हैं जैसे freedom of speech, freedom of expression ऐसे बहुत सारे मैं आप किसी भी धर्म को follow कर सकता हूँ इसे बहुत सारे अधिकार है हमारे तो ये जिनको आपने चुन लिया मान लीजी मैं इनको रख लेता हूँ ये A है ये B है ये C है और हमने समविधानिक एक तो कानून या समविधान और आपके जो अधिकार है अलिक देता हूँ उसके लिए इनके अंधर ही है काम करेंगे यानि कि इसके बाहर नहीं जा सकते एक तरीके से आपके जो अधिकार हैं इनका संग्रक्षन इनका संग्रक्षन करना संविधान का संग्रक्षन करना संविधान के अंदर जो आपके अलग-अलग अधिकार है उनका संग्रक्षन करना ये responsibility होगी ये जिम्मदारी किसकी होगी जिनको आपने चुन के भेजा है मैं बताओंगा कहां भेजते हैं आप चाहे तो संसद में भेज सकते हैं या फिर विधान परिशद में विधान सभा में भेज सकते हैं और अगर आप ग्रामरी लेवल पे लेके आएं तो फिर ग्राम पंचायत होती है कई जग़ा पे आप चुनाव करते हैं हिंदुस्तान की बात कर रहा हूँ मैं जो है वो स्वतंतर होनी चाहिए अगर ये सरकार के अधीन है तो मान लीज़े आपने वोट दिया इनको मैंने नहीं दिया तो यह हो सकता है कि आपका फेवर करे तो नहाएक पालिका यानि कि जो जुडिश्री है जो गानून का पालन करवाती है या ये कहे कि आपके लिए डिसीजन देती है कि क्या सही है क्या गलत है फौजदारी हो चाहे वो आपका कोई भी एक तरीके की आप समझ लीजे कि कोई भी प्रॉब्लम हो दो राज्यों के बीच में या दो लोगों के बीच में तो उसका रिजोलूशन नियायपाली का करती है तो नियायपाली का स्वधंतर होनी चाहिए ये बहुत जरूरी हो जाता है तो परिभाशा की जरूरत क्यूं है इसमें एक डिसकशन है और डिसकशन कुछ इस तरीके से है कि एक मेरी बड़ी मिधावी चात्रा है अब इन्होंने सवाल पूछना शूरू किया और लिंग दो मैडम ने जवाब देना शूरू किया कि ये कहती है मेरी कि आपने जो पिछला डिसकशन था उसमें इतने सारे हमें किस्से सुना दिये इतने सारी कहानिया सुना दिये लेकिन अभी तक लोकतंत्र का मतलब तो हमें समझ में नहीं आ रहा है या ये कहिए लोकतंत्र का मतलब जानने की कोशिश हम क्यों कर रहे है जो हमें लोकतंत्र की परिभाशा पहले गढ़नी थी, पहले पढ़नी थी, पहले समझनी थी, अब हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, पहले हमको लोकतन की परिभाशा समझने चाहिए, फिर हम बाकी बात करेंगे, तो लिंग दो मैडम का बड़ा अच्छा जवाब था, कि क्या आप, वो कहती हैं, मेरी तुमारी बातों परिभाशा इसकी कैसे चेंज होगी, तो मेरी फिर बोलती है कि अगर आप इनकी बरसात की, या कलम की, या प्रेम की परिभाशा नहीं देना चाहते, या इनकी परिभाशा इतनी सरल नहीं है, तो परिभाशा देनी ही क्यों है, तो मैडम कहती हैं कि देखो, जब बूदा ब बांदी हो रही हो या बादल फटरा हो या बर्व गिर रही हो तब हमें बरसात का तब हमारे पस बरसात की एक definition होनी चाहिए बरसात की परिभाशा जब हम बता पाएंगे तब हम बता पाएंगे कि बुना बांदी बादल फटने में क्या अंतर है यानि कि अब यहां सपष्ट परिभाशा की जरूरत होगी इसलिए जब हम बात करें लोकतांत्र की तो उसकी स्पष्ट परिभाशा की तब जरूरत पड़ेगी जब हम गएर लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक या अच्छा लोकतांत्रिक की बात करेंगे तो रिबियांग भी करते हैं कि मैंनЕ अबरहाम लिंककन का एक वा की सुना रिबियांग कहते हैं बड़ा अच्छा एक कतन था کہ अबरहाम लिंककन ने कहा था कि जो लोगतांतिक सरकार है वो लोगों के लिए लोगों की और लोगों के दौरा चलने वाली शासन विवस्था ही लोगतंतर है ये अब्रहाम लिंकन बहुत बहुत बड़े आदमी हुए अमेरिका के और बहुत माने हुए राजनितिग्य थे तो यहाँ पर लिंग्दोह मैडम कहती है कि अगर आपने ये सुना है ये लोग मानते भी है ये बहुत अच्छी डेफिनिशन है तो लिंग्दोह मैडम कहती है कि देखे एक बड़े आदमी न अगर कह दिया है तो वो परिभाशा को आप एक्चल परिभाशा नहीं मान सकते ये नहीं मान सकते कि ये ही लोगतंतर की सर्वोत्तम ये सबसे बड़िया परिभाशा है और भी चीज़े हमें इसके बारे में सोचनी चाहिए तो योलांदा भी बात करते हैं योलांदा ये कहते हैं कि मैडम क्या मैं कुछ कह सकती हूँ और वो परिभाशा तलाशने की वो कहती है जरूरत ही नहीं है क्यों योलांदा ने अपना डिसकुशन दिया जैसे यहां इनों रिभियांग ने बताया कि अबरहाम लिंका नहीं किया तो यहां पर योलांदा ने भी कहा देखी ऐसा है डेमोक्रेसी जो शब्द है वो आया है डेमोक्रेशिया से इसमें युनानी शब्द है ग्रीक शब्द है डेमोस का मतलब होता है लोग और क्रेशिया का मतलब होता है शासन याने लोगों का शासन तो यहां पर तो हमें पूरी डेफिनेशन ही मिल गई ना क्या ये सही है तो लिंग दो मैडम फिर इसके बारे में डिसकेशन करती है कि बहुत बढ़िया आपने बात कही लेकिन केवल शब्द अगर शब्द का संदी विछेत किया जाए शब्द का विभेत किया जाए और उससे अगर आप परिभाशा निकालने की कोशिश करेंगे तो फिर जरूरी नहीं है कि परिभाशा सही हो आप जरूर शुरुआती दौर पे ये कह सकते हैं कि हाँ डेमोक्रेशिया मतलब लोगों का रूल लेकिन उन्होंने एक एक एक्जामपल दिया कि जो कंप्यूटर था पहले कैलकुलेटर हुआ करता था पिर कंप्यूटिंग मशीन बनी आज कंप्यूटर में क्या है आप सारे काम कर सकते हैं कंप्यूटर जो कंप्यूटर में सारे काम कर सकते हैं फिर उसके बाद में एंटर करती है इसमें, कि इसका मतलब यह है कि हम यह जो परिभाशा जानने की कोशिश कर रहे हैं, इसका कोई shortcut नहीं है, हमें जरूर इसके बारे में बड़ी गहराई से सोचना पड़ेगा तब इसकी परिभाशा गड़ी जा सकती है, किसकी परिभाशा लोकतंत्र की यह सारा जो discussion हुआ है, वो लोकतंत्र की परिभाशा पर हुआ है तो लिंग्दो मेडम कहती है बिलुकल सही, चलिए, अब आगे बढ़ते हैं वो यह कहती है, इस पर हम discussion करेंगे, तो एक सरल परिभाशा से यहां से शिरुवात करते हैं कि लोकतंत्र शासन का एक ऐसा रूप है जिसमें शासकों का चुनाव लोग करते हैं यहां से यह इस से ज़्यादा सरल परिभाशा लोकतंत्र की या डिमोक्रेसी की नहीं हो सकती कि लोकतंत्र शासन का एक ऐसा रूप होता है जिसमें जो शासन कर रहे होंगे उनको चुनने का अधिकार या उनको चुनाव लोग करते हैं तो चाहे आज की बात करें आप कि कोई भी सरकार हो वो खुद को लोकतंत्रिक कहना या कहलाना चाहती है कोई भी सरकार हो, किसी भी देश की सरकार हो लेकिन आप आप देखें कि क्या वो वाकई में लोकतंत्र फॉलो कर रही है या कि बस दिखावटी मामला चल रहा है क्या कि बस दिखावट तो नहीं हो रहा क्या क्योंकि लोकतंत्र के जो प्रारूप है अपका राज कर रहे हैं, क्या हूँ वाकई में लोकतंत्र है इसके लिए क्या करेंगे फिर और एक्जामपल ले लेता है कुछ है कैसे एक्जामपल लेंगे उस एक्जामपल से आपको बिल्कुर समझ में आ जाएगा कि हमने जो इतनी लंबी बात की उसका निशकर्च क्या निकलेगा या उसको हम कैसे समझे तो लोकतंत्र शासन का एक रूप है जिसमें जनता शासों का चुनाव करती है यह तो हम बार-बार समझ चुके अच्छी तरह समझ चुके तो आप देखेगा कुछ देशों का एक्जामपल लेते है और निर्वाजची जो नेता थे बकायदा जिनको इलेक्ट किया गया लोगों ने उनको संसत भेजा या लोगों ने उनको चुनाव किया कि हम पे शासन की गया हमारे ले नीतिया पॉलिसिया बनाई है तो निर्वाजची जो नेता थे लीडर्स थे उन्होंने कैसे निर्णा लिए पाकिस्तान की तरफ चलते हैं हमारा बहुत करीबी पडोसी है तो पाकिस्तान में जनरल सहाब हुए परवेज मुशर्रफ सहाब इन्होंने ऑक्टूबर ऑक्टूबर 99 परवेज मुशर्रफ सहाब की बात कर रहे हैं 1999 में इन्होंने सेना क्योंकि ये सेना की जनरल थे इन्होंने तखता प्लड कर दी जो इलेक्टेट सरकार थी उसका तखता प्लड कर दिया और फिर जो निर्वाचित रूप से सरकार थी लोकतांत्रिक रूप से बाकाइदा लोकतांत्रिक डेमोक्राटिक रूप रूप से जो निर्वाचित सरकार थी उसको हटा दिया और ये परवेज मुशर्रफ सहाब ये बन गए राष्टपती क्या बन गये राश्पती बन गई है पाकिस्तान के फिर 2002 में इन्होंने जन्मत संग्रह कराया और क्यूंकि जन्मत संग्रह कराया लेकिन इन्होंने बहुत सारी इसमें दोगा धरी कर दी है ना धर्गा धरी करके इन्होंने क्या क्या अपने जो शासन है उसको पांच साल और इन्होंने एक और चीज़ की जो कानून पारित किया वखाइदा और उसको कहा उन्होंने legal framework order अब legal framework order क्योंकि राश्पती तो ये बनी चुके थे तो इस जो कानून पारित हुआ इसमें राश्पती कभी भी जो राश्पती है यानि central और प्रांती है जो state इन विधान सभाओं को खारिज कर सकता है यानि राश्ट के जैसे हमारे देश की बात करें तो हमारा जो राश्पती है अगर लेवल पे देखें तो हमारी संसथ है राजसभाज और लोगसभाज इसी तरीके से अगर हम state पे आ जाएं जैसे अगर माल लीजे आप एक कोई भी examiner उत्तर प्रदेश की बात दे लीजे तो विधान सभाज है और उसके मुख्य मंतरी जो होते हैं वहां के जो elected जो अपने लोग विधायक चुने हैं वो elect करते हैं तो जो विधान सभाज और मैं संसथ की बात कर रहा हूं तो जो पाकिस्तान में है यह इनी का जो जो भी नाम वहां पर होगा उनको वो कभी भी कारीज कर सकते हैं यानि कभी भी इन विधान सभाओं को चाहे वो central लेवल पे हो, चाहे वो state लेवल पे हो उनको कभी भी वो खतम कर सकते हैं तो अब राष्ट्छिय और प्रांतिये विधान सभाओं को खारीज करने मीका power अ गया पावर तो थी नहीं, क्योंकि अंतिम जो फैसला था, वो किसके पास था, वो तो जनरल मुशर्रफ, परवेज मुशर्रफ साब के पास था, क्योंकि सारी सत्ता की चाबी, या सारी सत्ता जो है, इनके हाथ में थी, तो क्या आप कह सकते हैं, कि परवेज मुशर्रफ, जो वहां इसको आप जनतंत्र या लोगतंत्रों तो कभी भी नहीं कह सकते क्योंकि लोगतंत्र का मतलब ही यह होता है कि जो अंतियम निर्डा लेने का यह कहें लोगों को चुनने का और लोगों को चुनने के जिनको चुनना है उनके पास आधिकार होना चाहिए किसी एक आदमी के पास नहीं क्योंकि परवेद मुश्चरफ को तो आपने इलेक्टि नहीं किया उन्हों तो सेना सेना तख्ता पड़्टी की और आगे वो अपने पावर में तो अगर लोगों के पास या लोगों द्वारा चुने गए लोगों के पास अंतिम पावर नहीं है डिसिजिजन मेकिंग नहीं है तो फिर ये लोगतंत्र नहीं है अब इसी काई एक्जामपल में आपको चाइना का देता हूँ पहले दी समझे लिजे लोगतंत्र में अंतिम निर्ने की शक्ती दोरों लोगों द्वारा चुने गए प्रतिनिद्यों के पास ही होनी चाहिए इसको बिल्कुल ये लोगतंत्र की जो हम परिभाशा गंडी की कोशिश कर रहे थे जो लिज्डो मैजम और मेरी बात कर रही थी आपस में उसका यही मطलब है कि अगर इनके पास नहीए तो ये एक परिभाशा है आ गे इसका मतलब कि पावर किसकी पास होने चाहिए लोगों के पास वरना ये लोगतंत्र या लोगतंत्रक सरकार नहीं है फिर हम आते हैं चाइना में स्वतंत्र और निश्पक्ष चुनावी मुकाबला यहां पर कैसे होता है चाइना की बात कर रहा हूँ जो चाइना की संसद है उसको कहा जाता है कवागुओ यह उनका जनसद है जैसा हमारे पारलेमेंट होता है वैसे उनका राश्ट्री जनसद है अब यही संसद जब बनेगी तो यह देश का राश्पती चुन सकती है जैसे शी जिन पिंग अभी है तो संसद के देश का राश्पती चुन सकती है पूरे चीन से पूरा चाइना से ती तीन हजार लोग सदस्य चुनके आते हैं तीन हजार और इसमें कुछ सदस्यों का चुनाओ जो है वो सेना भी करती है लेकिन बात यहाँ पर क्या है कि चीन में नैशनल पीपल्स कॉंग्रेस ये नामक देश की एक संसत के चुनाओ के लिए हर पांच सार मतलब ये जो मैं आपको बताया है राश्टी जन संसत नाशनल पीपल्स कॉंग्रेस इसके लिए बकाइदा हर पांच सार में चुनाओ होते हैं जैसे मैं ने बताया तीन हजार लोग तीन हजार प्रतिनी दी आते हैं अब चुनाओ लड़ने से पहले ये जो तीन हजार लोग हैं ये जाते हैं चीनी कम्यूनिस्ट पार्टी के पास और वो अगर इनको अप्रूव करती हैं तभी वो चुनाओ लड़ सकते हैं चलिए यही पर एक बात गरबर हो गई उसके बाद सरकार हमेशा किसकी बनती है कम्यूनिस्ट पार्टी की क्योंकि लड़ कोन रही है कम्यूनिस्ट पार्टी लड़ती है या उसके जो बहुत छोटी-छोटी पार्टीया है जो चनाओ लड़ती है जो जो कम्यूनिस्ट पार्टी है उसी से रिलेटर है और कोई party ही नहीं है, तो सरकार हमेशा किसकी बनेगी, अगर कोई और प्रतिद्वंदी नहीं है, या निश्पक्ष या फिर ये कहें प्रतिस्परदा नहीं हो रही है, तो हमेशा communist party ही तो सरकार बनाएगी, तो यहाँ पर आप मान सकते हैं, कि क्या ये लोकतंत्र है, जब एक party है, वही party के आदमी, वही party के सिधानतों को आपको चुनना है, तो लोकतंत्र नहीं है आपे, अब मेक्सिको की बात करता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा page अलग है, क्योंकि मेक्सिको में ऐसी चीज़ नहीं है, जैसे मेक्सिको में एक party 1 है, party 2 है, party 3, यह सभी लड़ते हैं, मेक्सिको में 30 परधा होती है, तो राष्टपती का चुनाओं मेक्सिको में हर 6 साल में होता है, लेकिन 2000 सन 2000 में जो चुनाओं वहाँ उसमें P.R.I. यानि की संस्थागत कांतिकारी party इसको कहते हैं, P.R.I. इसका जो अंग्रेजी में नाम है, इसको हम कहते हैं, institutional revolutionary party, यानि क से, तो ये चुनाओं उन्हों ने जीत लिया 2000 में, वे पक्षी दल चुनाओं रड़े, लेकिन वो कभी इस पे जीतने में possible नहीं हो पाते हैं, उसका कारण क्या है, हमेशा के हमेशा 2000 के बाद जब भी जीत होती है, P.R.I. की ही होती है, तो ये चलते है चाल, P.R.I. चलती ह उनके कि माबाब है, उनको बोलते है कि आपको किस को वोट देना है? P.R.I. को वोट देना है, तो माबाब बच्यों के कारण देना पड़ता है उनको, इसकी अलावा जो मीडिया है, वो केवल विपक्षी दिर्न जो है, जो पार्टी टू और पार्टी थ्री है, उनकी केव पैसा इनके पास है, P.R.I. बहुत पैसा खर्च करती है तो आब यहाँ पर देखिए यहाँ पर बकाइदा प्रतीस परदा हो रही है लेकिन हमेशा P.R.I. ही आती है क्योंकि वो धानले बाजी करती है यह सब चीजे अपनाती है ताकि वो जीत सके तो ना तो यहाँ आप प्रॉपर लोगतंतर देख पा रहे हैं ना चाइना में ना मेक्सिको में और नहीं आपने देखा कि पाकिस्तान उस समय है आज तो पाकिस्तान में इमरान खान की सरकार है बकाइदा लोगतंतरी सरकार है चुनी होई सरकार है लेकिन ये जो पहले की बात थी اور ये जो हमने दो बात की ये तो लोगतंतर माना ही नहीं जा सकता क्योंकि लोगतंतर में स्वतंतर और निश्पक्ष चुनाव बहुत जरूरी होता है यानि कि अगर कोई पावर में आगया प्यार है अगर और 2000 में पावर में आगयी कि जो शासक है जैसे पियाराई पियाराई जो मेक्सीको में है उसको वो हटा सके लोगों के पावर होनी चाहिए कि अगर उनको परवेद मुश्रणव साफ पसंद नहीं आ रहे थे तो उनको हटा सके जैसे हमारे यहाँ 2014 में कॉंग्रेस सरकार को हटा आए गया जो बीजेपी सरकार है मोदी जी के सरकार को लाए गया फिर 2019 में फिर इसको रिपीट कर दिया गया फिर से मोदी जी आ गया तो लोगतंतर निश्पक्ष और सोतंतर चुनाओं पर आधारित होना चाहिए ताकि जो सत्ता में बैठे लोग हैं वो जीत भी सके हर भी सके ऐसे नहीं है कि हमेशे जीतते ही रहे इसमें एक बात आती है एक व्यक्ति एक वोट एक मूले यानि एक व्यक्ति का एक वोट होता है होना चाहिए और उसका एक ही मूले होना चाहिए वोट देने के समान अधिकार से वन्चित करने के हमें कई उधारन मिलते हैं मैं अलग अलग देशों का आपका एक्जामपल देता हूँ मैं लेता हूँ सौदी अरब का एक्जामपल Islamic State है यहाँ पर महिलाए यह वोटी नहीं दे सकती है इनके पास अधिकार ही नहीं है एस्टोनिया की बात करता हूँ एस्टोनिया में इन्होंने इस तरीके से कानून मना रखे हैं कि जो रूसी एस्टोनिया में रूसी एक अलपसंख्यक वर्ग है जैसे हिंदुस्तान में ख्रिषृ Carnes और Muslim यह अलपसंख्यक वर्ग हैं एसी एस्टोनिया में रूसी जो लोग है वो अलपसंख्यक वर्ग है इनको इन्होंने इस तरीके सा कानून मना रखे हैं कि एस्टोनिया में जो अलपसंख्यक वर्ग है रूसी वो मतदान करी नहीं सकता फीजी में आजाईए फीजी में क्या होता है कि जो वहां के citizens है मतलब जो एक समय से वो रहते आ रहे हैं जो वहां के natives है जो उनके citizen नहीं कहूंगा जो natives है citizen तो हिंदुस्तानी भी है वहां पे लेकिन अगर आप फीजी की बात करता हूँ फीजी में जो वहां का जो ये कहें कि native है या वहां का हमारे आज जैसे कहते हैं domicile है तो वहां का आदमी जो है वो उसके vote का मूले होता एक और अगर वहीं फीजी में रहने वाला फीजी का citizen अगर हिंदुस्तानी आदमी है तो हो सकता है उसके vote का मुले हो डिर्ड आधा आधा हो जाए मैं यह 0.5 नहीं कह रहा हूँ कि फीजी का जो आदमी है जो वहाँ का नेटिव है जो वहाँ का डोमेसाइल है उसके वोट की जादा वैल्यू है दी जाएगी और अगर कोई और होगा उसकी वोट की वैल्यू आधी या चौथाई ऐसी कर दी जाएगी तो ना यहाँ पर आप वोट का मूले एक बराबर देख पा रहे है और एक वोट यहाँ एस्टोनिया में तो दे ही नहीं सकते आप साओधी अरब में महिलाई दे ही नहीं सकती तो यहाँ से एक और चीज निकल के आती है आपके लोगतंत्र की कि जितने भी वियस्क नागरिक हैं जिन्होंने एक समझदारी की एज अटेन कर लही है उनके पास वोट देने का अधिकार होना चाहिए और जो भी वोट दे रहे हैं उनका समान मूले होना चाहिए समान मेट होना चाहिए यहाँ पर कानून का राज और अधिकारों का आदर लोगतंत्र की में बात यह होती है कि जो कानून बने हुए है वो प्रिवेल करें उनका राज हो और जो लोग हैं उनके अद्धिकारों का आदर किया जाए, इजब की जाए तो स्वतनता के बाद मैं बात कर रहा हूँ जिम्बावे की, अब क्या हुआ है हाँ पर पहले कैसे चीजे ठीक थी और किस तरीके से बदली तो स्वतनता के बाद, जिम्बावे की बात हो रही है यहाँ पर जानू पीएफ, जानू पीएफ नाम की एक पार्टी है जिसने शासन किया, अब इसके नेता थे रॉबर्ट मुगावे यह शासन कर रहे थे, बड़े लोगप्रिये थे क्यूंकि इन्होंने जब स्वतनता के लिए संगर्ष हो रहा था इस स्वतनता संगर्ष में रॉबर्ट मुगावे सहाब ने बहुत बड़िया काम किया तो लोगप्रिये थे, लेकिन चुनाओं के में जब वो जीद गई आविये कहें कि जब शासन कर रहे थे, इन्होंने चुनाओं में जो लेक्शन होता था उसमें बहुत से अनुचित तरीके अपना है चुनाओं बकाइदा नियमित रूप से जिस समय होना चाहिए होता था लेकिन हमेशा ये जानुप P.F. जीदती थी क्यों? क्योंकि राबर्ट मुगावे सहाब अनुचित धंग से चीज़े करते थे क्या करते थे ये? कि जो विपक्षी पार्टी है क्योंकि एक पार्टी तो नहीं होती है एक से जादा पार्टी होती है लोगतंत्र में तो वहाँ के जो कारे करता थे उनको ये बड़ा परिशान करते थे और उनकी बैठक जो विपक्षी पार्टी उनकी बैठक होती थी उनको ये लोग बाधिद करते थे याने कि जानू P.A.F. के जो कारे करता थे वो इनकी बैठकों को विपक्षी पार्टी की बैठकों को बाधिद करते थे अगर सरकार के खिलाफ कोई भी विरोध प्रदर्शन हो जिसे पब्लिक अगर रैली करे पब्लिक अगर सरकार के विरोध में आए या कोई भी प्रदर्शन करे उसको सीधा ये लोग कहते थे कि ये अवैद है ये लीगल नहीं है इसको बस मना करते थे और रेडियो टेलिवेशन जो की जो मीडिया है यानि की इन्फरमेशन पहुचाने के जानकारी पहुचाने के सादन है ये कौन नियंतरित करता था ये जानू पीएफ रॉबर्ट मुगापे इसको नियंतरित करते थे और केवल जानू पिएफ यानि की अपनी पार्टी का ही संस्क्रम देते थे अपनी ही चीजें वो बताते थे समाचार पत्र यानि न्यूस फिपर ये तो सतंद्र थे लेकिन अगर वो कोई भी पत्रकार उनके खिलाफ लिखता था तो बस उसकी आफ़त आ जाती थी ये सारे जानू पिएफ वाले उनको परिशान करते थे कई ऐसे फैसले भी हुए अदालत ने जिसको किये सरकार ने यानि कि राबर्ट मुगावे ने इन सब को नजर अन्दास कर दिया और मकाइदा नयद हिशों पे जो जजजस थे उन पे दबाव डाला तो इस मामले में अगर आप सोचिए तो जिम्बावे की सरकार यानि कि जो राबर्ट मुगावे द्वारा जो लीडिंग की हुई सरकार है वो क्या लोकतांत्रिक थी क्या यहांके जो citizen हैं जहांके जो लोग हैं उनके पास कोई मूल-भूत अधिकार बचा है कोई राजनितिक विपक्ष ही नहीं क्योंकि वो तो वैसे ही परिशान किया जा रहा है न्यायपालिका की बातों को माना नहीं जा रहा है और जो जजेज हैं उन पे दबाव डाला है यानि की कोई न्यायपालिका भी नहीं है यानि जो लोकतांत्रिक सरकार है वो तो है लेकिन वो ना तो समयधानिक कानून के अंतरकत काम कर रही है ना ही नागरिकों के अधिकारों को वो देख रही है उसको एक तरीके से मदद कर रही है या संगरक्षित कर रही है तो ये ध्यान रखेगा कि सम्वेधानिक कानून और नागरिकों के अधिकारों द्वारा मिर्धार्दी सीमाओं के भीतर ही एक लोकतांत्रिक सरकार का शासर होना चाहिए ये हमें एक और बात पता चली किसकी लोकतांत्र की तो कुछ जो बुनियादी अधिकार हैं उनका आदर होना चाहिए जिसके भी चाहिए कैसा भी आदमी हो कोई भी आदमी हो सब के बुनियादी अधिकार होते हैं उनका आदर होना चाहिए और अगर कोई अपनी राय बनाता है सारवजनुरी की रूप से वो आता है अपने विचार व्यक्त करता है जिसे हम freedom of expression कहते है कोई संगठन बनाना चाहता है विरोध करना चाहता है जो राजनेतिक गतिविधियां हो रही है अगर उनको सही नहीं लगती तो उसके खिलाब बोलना चाहता है तो उनके लिए पूरी स्वतंता होनी चाहिए इसके अलावा कानून की नजर में सभी समान होने चाहिए यनिकी एक न्यायपाली का ऐसी हो जो स्वतंत्र हो बिलकुल ना तो वो सरकार केंडर में आती हो ना किसी केंडर में आती हो न्यायपाली का बिलकुल स्वतंत्र होनी चाहिए तो एक लोगतांती सरकार सिर्फ उस कारंट से मनमानी नहीं कर सकती है जैसे जानू P.F. का आपने देखा रावट मुगाबे साहब का देखा कि अगर वो चुनाओ जीत गए तो इसका मतलब ये नहीं है कि चुनाओ जीत गए तो वो अपनी मनमानी कर सकते है वो उनको पुरा ख्याल लखना पड़ेगा सबसे बात करनी पड़ेगी और लोगों का ख्याल लखना पड़ेगा उनके हिसाब से चीज़े करनी पड़ेगी ये लोगतांतीर की सबसे बड़ी विशेशता है इसमें आपको एक और चीज़ में बताना चाहूंगा वो ये है कि एक लोगतांत्रिक सरकार दुवारा मैं रिपीट कर रहा हूँ एक लोगतांत्रिक सरकार समय धानिक कानूनों और नागरिक अधिकारों दौरा जो खीची हुई लक्षमन रेखा है उसको लांग नहीं सकती उसके भीतर ही काम करेगी यानि कि जो खानून बने हुए है सविधान जो कॉंस्टिटूशन या कोई भी खानून जो बनाए गए है देश के उसके खिलाफ नहीं जाएगी उसके आगे नहीं जाएगी और नागरी के अधिकार सबसे जरूरी है तो फिर से एक बात आ जाती है हम वही से शुरुआत करते हैं जीरो से कि लोगतांत्रिक सरकार का एक ऐसा रूप है या लोगतांत्र सरकार का एक ऐसा रूप है जिसमें शासोकों का चुनाव हम लोग करते हैं याने कि लोग करते हैं तो क्या यह परिभाशा परियाप्त हो रही है हमने देखा कई एक्जामपल लेके हमने देखा क्या हो रहा है और कैसा होना चाहिए एक लोगतांतिक सरकार में क्या होना चाहिए यहीं से हम निकालते चले जा रहे हैं कि परिभाशा क्या होनी चाहिए तो लोगतंत्र शासन अगर मैं इसको फिर से चार चीज़े जो हमने सीखी उसको मैं अगर एक तरीके से समराइस करना चाहूं तो लोगतंत्र शासन का मतलब ऐसा रूप हो गया जिसमें लोगों द्वारा चुने हुए शासक ही सारे प्रमुख फैसला करेंगे करना चाहिए और चुनाव लोगों के लिए निश्पक्ष अवसर और इतने विकल्प उपलग कराता है या करना चाहे कि वो जो मौजूदा शासक है जैसे कि राबद मुगावे साब को देखा उनको लोग चेंज कर सके जो मौजूदा शासक है उसको चेंज कर सके ये विकल्प और अफसर ये सभी लोगों के सामने होने चाहिए ऐसा नहीं कि कुछ लोगों के पास होने चाहिए कि जो भी सरकार में हैं अगर उनको उनकी पॉलिसी या राज करने का तरीका पसंद नहीं आ सकता है या आ रहा है तो उनको हटा दिया जाए और इसके बाद जब चुनाओ के बाद सरकार बनी है तो बनी सरकार समीधा ने जो बन्यादी कानून बनाए है जो दाइरे बनाए है जो रूर्स रेगुलेशन बनाए है और नागरित अधिकारों का दाइरा इस बॉंडरी के अंदर काम करेगी ये लोगतांतर शासन का एक तो लोगतांतर के गुण क्या है लोगतांतर के खिलाफत क्या है या उसके ड्रॉबैक्स क्या है तो लोगतांतर क्यू है या लोगतांतर के खिलाफ अगर हम तरक दिना चाहें तो सबसे पहले चीज़ आती है कि लोगतांतर में नेता बदलते रहते हैं आज कोई कल कोई ये नेता बदलते रहते हैं लोकतंतर के खिलाफ ये बात होती है लोकतंतर का मतलब सिर्फ राजनेतिक लवाई ही या सत्ता का खेल है लोग अपसमे एक पार्टी, वीजेपी, कॉंग्रेसी अपसमे लड़ रहे है यानि कि लोग ये कहते हैं कि यहाँ पर किया सत्ता की लाई चल रही है नैतिकता की कोई जगा नहीं है कोई भी किसी भी हद तक जा सकता है चुनाख जीतने के लिए या सत्ता बनाने के लिए एक चीज़ यह है कि लोकतंत्र में क्या होता है कि सबकी बात सुननी पड़ेगी आपको सरकार की बात सुननी पड़ेगी जो representative है, अलग-अलग trade unions है, अलग-अलग संगठन बने हुए है, civil society है, सबकी बात सुननी पड़ेगी, तो यहाँ पर लोगों यह कहना है जो लोकतंत के खिलाफ बोलते है कि इतने सारे लोगों से बहस और चर्चा करनी पड़ती है यह तो फैसले में बहुत देरी हो जाएगी यानि कि कोई भी rules delayed is rule denied कोई भी चीज इतनी चर्चा बहस इतनी सारे लोगों से करेंगे तो फैसला कब होगा कई लोग यह भी कहते हैं कि जो नेता आपने चुने हुए है उनको लोगों के बारे में पता ही नहीं है तो इसके लिए क्या होता है कि वो खराफ फैसले ले लेते हैं या खराफ फैसले लेते हैं कि उनको नॉर्मल पब्ली के बारे में पता ही नहीं है और लोगतन तर्वे आप देखिए जो हमारा आकड़ा आपके सामने रखता हूँ तेरा सो करोड इतने अगर हम खर्च करते हैं इतने हम अगर खर्च कर रहे हैं हमारे पुरा जनरल इलेक्शन होता है तो लोगों का ये भी कहना है कि जो चुणावी लड़ाई हो रही है जो पैसे वाले खुब पैसा खर्च करता हैं तो पैसा बहुत खर्चा होता है तो इसका मतलब इसमें जो भरष्टा चार है वो बहुत जादा है कई लोग अपना अच्छा बुरा नहीं समझ सकते कई लोग जैसे मैं और आप अगर हो गए एक एक्जामपल ले रहा हूँ तो अगर हम अपना बुरा भला नहीं समझ सकते तो हम अपनी ये सरकार कैसे चुनेंगे कई लोग ऐसा बोलते हैं ये लोग तंत्र के खिलाफ तर्क हैं लोग तंत्र के अगेंस जो लोग बोलते हैं या ये भी हमको समझना चाहिए कि लोग तंत्र में ये ये कमिया हैं लेकिन यही पर आप देखें कि लोग तंत्र में के पक्ष में क्या तर्क दिये जा सकते हैं इस पक्ष में आने से पहले मैं आपको एक ज़रा वाक्या सुनाता हूँ क्या हुआ कि चीन में चाइना में 1958 से 61 तक भेंग कर अकाल पड़ा बहुत बड़ा बड़ा अकाल पड़ा इसमें तीन करोड लोग भूख से मर गए अब चीन में क्या था कम्यूनिस सरकार है एक ही पार्टी है कोई उनके खिलाब बोलनी सकता कोई नियूस पेपर में देनी सकता कोई ऐसी बात उनके मतलब ये समझे सुतंतर मीडिया नहीं है उनी दिनों भारत की जो आर्थिक स्थिती थी वो चाइना से कोई ज़ादा अच्छी नहीं थी लेकिन हमारे देश में कभी भी भुकमरी की स्थिती नहीं आई आर्थर शास्तियों का मानना ऐसा है कि जब हमारा देश है हमारा देश क्योंकि लोकतांतिक सरकार है उस कारण से हमने खाद्य सुरक्षा फूड सेक्यूरिटी इस पे बहुत अच्छा काम किया लोगों के पास भोजन पहुँचे जो हाशे पे खड़े लोग है या लाइन में लास्ट में खड़े हैं उन तक को हमने भोजन पहुँचाया इस कारण से हमारे पास ऐसी सिचुईशन नहीं आई अर्थर शास्तरी ये भी कहते हैं कि कोई भी स्वतंत्र और लोकतांतिक देश जहां भी है वहाँ पर बहुत मुश्किल है कि अकाल और भुकमरी हो अकाल और भुकमरी कभी नहीं पड़ी याद है हिंदोस्तान में 1943 में बंगाल में अकाल पड़ा था जिसमें 30 लाग लोग मरे थे लेकिन उसके बाद जब हमारी सरकार बन गई उसके बाद कभी भी ऐसी सिचुईशन नहीं आई तो लोगों की ज़रूरत के अनुरूप आचरन करने के मामले में लोगतांतरिक शासन प्रणाली किसी भी अन्य प्रणाली से बहतर मानी जा रही तो जो लोग खिलाव बोलते हैं उनकी भी बात हमें सुननी है और हमें समझनी है और जो इसके पक्ष में बोलते हैं तो जो पक्ष में बोलते हैं वो देखीगा पहले चीज़ तो है यह है कि लोकतांत्रिक शासन पंदती दूसरों से बहतर है क्योंकि यह शासन का अधिक जवाब दे ही वाला स्वरूप है इसका मतलब जवाब दे है कोई भी लोकतांत्रिक सरकार को भी डिमोक्रेटिक अगर आप कहें सरकार है डिमोक्रेटिक तो ये लोग इसे चुनते हैं तो लोगों को जवाब देना पड़ता है अगर लोग अगर कुछ मांगते हैं तो या वो सरकार अपने हिसाब से कुछ करती है तो वो जवाब दे है सरकार आप देखिए RTI 2005 आप सरकार से पूछ सकते हैं कि भाई ये क्यूं किया इसका हमें ब्य रिलेटेड हैं या फिर उसका स्टेक इसमें लगा हुआ है जैसे अगर कोई भी मुद्दा हो अगर किसानों का मुद्दा होगा तो आप गन्ना वे अपारी से बात करेंगे आप किसान से बात करेंगे आप उन लोगों से बात करेंगे जो इन सब चीजे में रिलेटेड है एकरी कल्चेर से रिलेटेड है, तो यहाँ पर अच्छा निरणाय बन जाता है, फिर उसके बाद लोकतंत्र मतभेदों और टकरावों को सम्हालने का तरीका उपलब कराता है, अगर वाईचांज जैसे हिंदुस्तान में देखिए, हिंदू है, मुस्लिम है, और पंडित हैं, ऐसे कई मामले हैं जो सामने आते हैं, जिससे कॉन्फिक्ट होने की समस्या पैदा हो सकती है, लेकिन क्योंकि यह लोकतंत्र है, तो सबसे बात क्यों अलग-अलग समू है, सबकी मानिता अलग है, और सबको प्रॉपर वेटिज मुला हुआ हुआ है, S.C.S.T. को अगर रिजर्वेशन मिला हुआ है, तो अगर मैनॉरिटीज हैं, उनके लिए भी सरकार में बहुत कुछ कर रखा है, तो यहाँ पर जो मत्भेद हैं और टक्राव, उनको सम्हालने की विवस्था बहुत अच्छी है, उपलब्द कराता है यह तरीका लोकतंद। इसके बाद है, लोकतंद्र नागरिकों का सम्मान बढ़ाता है, अब आप देखें, चाहे आप अमीर हों, चाहे आप गरीब हों, आप तो वोट दे रहे हैं, अपनी सरकार को चुन रहे हैं, कई यह पूछता है आपसे कि आपकी जेब में कितना पैसा है, यानि कि आपका दर्जा है, आप जानते हैं, कि मेरे एक वोट का बहुत मूल है, और हम जिसको चुनते हैं, उसकी कामकाज को भी देख रहे हैं, अगर हम उसको पसंद नहीं कर रहे हैं, तो हम उसको हटा भी सकते हैं, तो यहाँ पर यह बात आती है, कि लोकतांत्रिक विश्था दूसरों से बहतर है, क्योंकि इसमें हमें अपनी गलती ठीक करने का अवसर भ गया तो, तो यह आपके पास गलती को ठीक करने का अवसर भी मिल जाता है, और सरकार को भी अपनी गलती ठीक करने का अवसर मिल जाता है, दोनों ही तरीके हैं, लोकतांत्र के बारे में कितनी सारी definition देख ली हमने, कितनी बात हमने समझ ली, तो लोकतांत्र का एक व्यापक अर्थ ये होता है कि हमारे समय जब ये समय लोकतंत्र जो सबसे आम रूप में है जो हमारे सामने आया हुआ है हम जो देख रहे हैं वो प्रतिनीधी लोकतंत्र है इसका मतलब कि बहुमत को सभी लोगों की और से निरिनाय लेने की अनुमती होती है फिर से मैं बताऊंगा कि मै और आप हम जिसे हजार लोग हैं यह लाक लोग हैं, करोड लोग है हम एक अपना प्रतिनीधी चुनते हैं हम उनसे बोलते हैं, हम उनको मानते हैं कि हमारे लिए आप डिसिज़न करेंगे यानि कि यहाँ पर लोकतंद्र का व्यापकरति यह होता है कि ये प्रतिनीधी लोग तंत्रे हमने अपना प्रतिनीधी संसत में भेजा है हमने अपना प्रतिनीधी जो है विधान साभा में भेजा है तो हमारे लिए वो अब निरनाय लेंगे तो अधिरकांश लोग अपने चुने हुए प्रतिनिध्यों के माध्यम से ही शासन करते हैं क्योंकि हम लोग इतने सारे हैं किसी भी देश में आप देखें जैसे हम लोग 130 करोड के उपर हैं हम लोग सारे मिलके तो एक सार डिसिजन नहीं ले सकते हैं प्रतिनिधियों को भेजते हैं, 500 प्लस हम भेज देते हैं, 540 करी के से उपर, 540 प्लस हम भेज देते हैं, लोग अपने जो दो संसद होती है, एक में राज्य सभा और जो लोग सभा है, तो लोग सभा में भेज देते हैं हम लोग, अब हम उनसे कहते हैं कि हमारे ने डिसीजि हो जाता है अगर मैं बार-बार सरकार की बात करूं तो यहां भी ठीक नहीं है मालीजी आप एक community में रहते हैं या फिर एक society में रहते हैं मालीजी को society है एक विकास नगर society इस society में कुछ laid down rules हो गए आपने क्या किया एक secretary चुल लिया आपने एक chair person चूज कर लिया एक treasurer चूज कर लिया अब आप लोग मालीजी यह 500 है तो यह जो तीन लोग है और एक दो member और चूल लिये तो यह member आपने इसलिए बना दिये कि आप हमारे लिए decision लीजी तो लोगतंतर यह एक सिधान्त है जो कहीं भी लागू हो सकता है तो लोगतंतर सरकार या परिवार या किसी अन्य संगठन पर भी लागू हो सकता है जैसे मैं आपको एक society बताए लोगतंतर एक सिधान्त है basically कहीं भी आप लगा सकते हैं कई भी यह अप्लाय हो सकता है तो इन कत्रों को मैं जरा बताना चाहूँगा आपको इससे कुछ और समझ में आएगी हमें चीजे कि हम मैंने जैसे कहा हर जगा लोगतंत्र हम किसी भी संगठन में किसी जगा लगा सकते हैं तो तीन चीजे मैं आपको बताओंगा समझने की कोशिश करिए कहा लोगतंत्र है कहा नहीं हम लोगों का परिवार एक सहाब बोलते हैं हम लोगों का परिवार काफी लोगतंत्रिक है जब भी फैसला होता है हम सब बैट के सहमती करते हैं फैसले में जो मेरा विचार है यानि कि अगर कोई आदमी जो बता रहा है ये उसके विचारों का भी महत्व होता है जितना मेरे पिता जी का अब ये बड़ा लोकतांतरी तरीका है, सही तरीका है सब लोग मिल बैठ के बात करते हैं और उसमें हर आदमी का मत रखा जाता है हर आदमी की बात सुनी जाती है तो ये प्रॉपर लोकतांतर है एक और बात बताता हूँ, मुझे वे शिक्षक ना पसंद है जो कक्षा में चातरों को बोलने और सवाल पूछने की इजाज़त नहीं देते मैं तो ऐसा शिक्षक पसंद करूँगी या करूँगा जो लोकतांतरिक मानसिक्ता का हूँ अब क्लास में बहुत सारे बच्चे है अब आप अगर टीचर को देखें अगर वो मना करता है कि नहीं आप सवाल नहीं पूछ सकते हैं तुम चुब बैठो या ये नहीं करो तो ये जो शिक्षक है ये लोकतांतरिक नहीं है यानि कि इसके मानसिक्ता लोकतांतरिक इसलिए नहीं है क्योंकि ये सब को बरावर का मौका नहीं देता ये जिनको पसंद करता है उनको मौका दे रहा है जिनको ना पसंद करता है उनको मौका नहीं दे रहा है ऐसी एक नेता और उसके परिवार के लोग इस पार्टी के सारे फैसले करते हैं वे क्या लोकतंत्र की बात करेंगे यह रहे कि जो फैसला हो रहा है या तो एक पार्टी कर रही है या पार्टी के गिने चुने लोग बाकी लोगों की बात नहीं सुनी जा रही बात की लोगों क का मतलब यह मत समझीए कि यह केवल सरकार पे लागू होता है लोगतंत्र जो है बहुत बहुतर शब है ब्रहत शब है यह सब्द के लिए यूज होता है चाहे वो कोई भी जगा हो जहां पर यह सारे rules and regulations जो हमने पूरे discussion में देख लिए वो follow हो रहे हैं किये जा रहे हैं वो लोगतंत्र हो जाते हैं तो इस देश में कुछ पाने का प्रयास सभी लोगतंत्र शासक करते हैं किसी भी लोगतंत्र देश को या फिर कहें डिमोक्रेसी को कुछ करना चाहिए यह कि इस देश में वास्तरीक लोकतंतर तब ही आएगा जब किसी को भी भूके पेट सोने के जरूरत नहीं रहेगे अगर आप किसी और की चीज़ की बात करेंगे मंदिर, मस्जिद, क्रिश्चन, आप कहें गिरजा घर की बात कर रहे हैं किसी और चीज़ की बात करेंगे उससे क्या फाइदा होगा जो आपने जिनके वोट से सरकार बनाई है या फिर आप बने हैं तो आपका में काम है कि कोई भी भूका नस होई ये सबसे जरूरी है इसके अलावा लोकतंतर में जितने भी नाकरिक है उन सबको समान भूमी का मिलनी चाहिए यानि जी वोट का समान अधिकार सबको मिलना चाहिए और इसके अलावा किवल यहां तक नहीं होता है कि वोट आपने दे दिया और आप चले गए ना इसके अलावा आपकी ये कहिए सूजना आपको सारी मिले सरकार क्या कर ले हैं आपको शिक्षा मिले बुरियादी शिक्षा मिले सबको सब को बुरियादी संसाधन मिले जाने सारे ressources बुरियादी मिले और अच्छी health मिले और पक्किण निष्ठा होनी चाहिए यानि या समझ लिजिए कि जो केवल वोट देना नहीं होता है एक लोगतंतिक सरकार आपके लिए एक सिटिजन के लिए वो सारा काम करे जो की बेसिक होता है मूलभूत अवशक्ता होती है किसी तो इसका मतलब ये हम समझ ले हैं कि इतने सारी जगा हमने बात कर ली लोगतंत्र आदर्ष तो कहीं में नहीं है कहीं हो सकता है 90% हो कहीं हो सकता है 60% हो किसी देश में तो पूरी जगा आदर्ष लोगतंत्र की तो हम नहीं बात कर रहे हैं लेकिन हम कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम ये किया जाए हर देश ये करे तो देश का भवश शासकों को जो हम चुनते हैं उनके कामकाज पे तो निर्भर करता ही करता है बलकि मेरे और आप पे भी तो करता है यानि कि हमारे उन से ज़्यादा नागरी को पे निर्भर करता है तो जितने भी गयर लोकतांत्रिक सरकार हैं वो तो कभी नहीं चाहती है कि लोग राजनीती में आएं या राजनीती में हिस्सा लें लेकिन लोकतांत्रिक विरस्थाए कैसी होती है जहां पर मेरी और आपकी जिम्मेदारी होती है या फिर भागीदारी होती है कि जितनी जादा हम जिम्मेदारी निभाएं, जितनी जादा हम भागीदारी निभाएं, उतनी अच्छी सरकार चलेगी.